दोस्तों, रीजनिंग के क्वेश्चन सभी एग्जामों में पूछे जाते हैं, चाहे railway हो, ssc हो, bank हो, व्यापम हो, पीएससी हो। दोस्तों, ये क्वेश्चन है, इससे पहले भी हमने कई वीडियो अपलोड किए हैं। यदि आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखे हैं, आप रीजनिंग में कमज़ोर हो तो प्लीज़ भी दोस्तों वीडियो ज़रूर देखें। दोस्तों, यदि लव को जो है एल ओ वी को सत्ताईस लिखते हैं तो कम को जो है क्या लिखेंगे? दोस्तों, मैं आपसे एक बात बोलूँगा, यदि आप इस टाइप के क्वेश्चन करना चाहते हो अल्फ़ाबेट से संबंधित, तो जो अल्फ़ाबेट के नंबर हैं उनको आप बिल्कुल रट लें, तो यही काम इसमें आता है। देखिए, यदि हम इसको लिखेंगे दोस्तों, एल जो है बारहवें नंबर पर आता है, ओ जो है पंद्रहवें नंबर पर, वी जो है बाईसवें नंबर पर और ई जो है पाँचवें नंबर पर। दोस्तों, यदि हम इन सबको ऐड करेंगे तो चौवन होता है, चौवन को दो से डिवाइड करेंगे तो दोस्तों सत्ताईस आता है, जो कि इसने लव को सत्ताईस लिखा है। उसी प्रकार से दोस्तों कम को भी हम इसी प्रकार से जो है सॉल्व करेंगे। कम को देखिए, कम में सी जो है तीसरे नंबर पर, ओ जो है पंद्रहवें नंबर पर, एम जो है तेरहवें नंबर पर, ई जो है पाँचवें नंबर पर। इन सबको दोस्तों यदि आप ऐड करोगे तो थर्टी सिक्स आएगा। थर्टी सिक्स को दो से डिवाइड करोगे तो दोस्तों अठारह आंसर आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे कम की जगह जो है, कम को जो है किससे डिनोट करेंगे, अठारह से डिनोट करेंगे। आगे दोस्तों दूसरा क्वेश्चन है, ये दोस्तों इस पे क्वेश्चन है कि चार सौ इकतीस जो है, चार सौ इकतीस को जो है बारह लिखते हैं, उसी प्रकार से तीन सौ पैंतालीस को जो है हम क्या लिखेंगे, ये जो है आपको बताना है। तो दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चनों को आप ध्यान से देखिए। यदि आपको बहुत ज़्यादा अंतर नज़र आए, यानी कि एक संख्या बहुत छोटी है, एक बहुत बड़ी है, जैसे ये चार सौ इकतीस सौ बारह, तो दोस्तों यहाँ पे मल्टीप्लाई वाली जो टेक्निक जो है आप अपना सकते हो। तो दोस्तों देखिए चार सौ इकतीस बारह किस प्रकार से आया है। देखिए चार सौ इकतीस को हम अलग अलग नंबर मान के चले और इन सभी का जो है मल्टीप्लाई कर दे, जैसे चार का, तीन का, एक का तो बारह आ रहा है। उसी प्रकार से दोस्तों तीन सौ पैंतालीस का हम अलग अलग संख्या मान के चले चले जैसे तीन चार पाँच, इनका मल्टीप्लाई करें तो सिक्सटी आंसर आता है, जो कि दोस्तों सही आंसर है। तो दोस्तों इनमें कुछ नहीं किया हमने, ये जो संख्या दी हुई है उसको अलग अलग मानकर इनका तीनों संख्याओं का जो चार सौ इकतीस एक संख्या है उसको चार तीन एक संख्या मानकर इनका मल्टीप्लाई किया है तो बारह आंसर आ रहा है। उसी प्रकार से दोस्तों तीन सौ पैंतालीस को भी अलग अलग संख्या मानकर इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो साठ आंसर।